हेलो स्टूडेंट्स, आज हम क्लास फोर्थ की इंग्लिश की स्टोरी द गिविंग ट्री के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं। How do you feel when you help someone? अगर आप किसी की मदद करते हैं तो आपको कैसा महसूस होता है, ये आपको मुझे बताना है कमेंट बॉक्स में। How do you feel when you share your things with others? और अगर आप अपनी चीज़ों को किसी दूसरे के साथ बांटते हैं तो आपको कैसा महसूस होता है। चलिए read this play to know how a tree feels when it helps a boy. इस स्टोरी में बच्चों आपको ये बताया जाएगा कि एक पेड़ को कैसा महसूस होता है जब वो एक लड़के की मदद करता है। चलिए नैरेटर, बच्चों नैरेटर वो होता है जो कथावाचक होता है। कथावाचक उसे कहते हैं जो कहानी सुनाता है। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं। Narrator, once there was a tree and it loved a little boy. Every day the boy would visit the tree and enjoy its company. बच्चों ये बहुत पहले की बात है जब एक बार एक पेड़ था जो कि एक बच्चे को बहुत प्यार करता था और वो लड़का डेली उस ट्री के पास जाता था और उसके साथ रहना उसे अच्छा लगता था और इन्जॉय करता था वो उसके साथ। Tree, come here my boy, come and climb up my trunk and swing from my branches. और ट्री ने कहा आओ मेरे पास आओ लड़के, मतलब लड़के को उसने बुलाया और कहा कि मेरे तने पर चढ़ जाओ और मेरी शाखाओं पर झूलो। Boy swinging from branches, ah what fun. फिर लड़का गया और उसने उन शाखाओं में झूला और बोला वाओ कितना मज़ा आ रहा है उसे, उस, उन्हें उस पर झूलने में बहुत मज़ा आया। Tree, are you hungry, eat my apples. Tree ने बच्चे से पूछा क्या तुम्हें भूख लगी है, अगर लगी है तो मेरे एप्पल्स खा लो। Boy eating apples, how delicious. अब वो एप्पल्स खाने लगता है और कहता है वाओ कितने टेस्टी हैं ये। Narrator, when the boy was tired he slept under the tree. The tree was happy to give its shade, but time by and the boy grew older and went away. तो बच्चों जब बच्चा थक जाता था तो फिर वो पेड़ के नीचे सो जाया करता था और ट्री बहुत ही ज़्यादा खुश होता था उसे अपनी छाया देकर। लेकिन जैसे जैसे समय बीतता गया लड़का बड़ा होता गया और वह पेड़ के पास से चला गया। The tree was often alone. After some years one day the boy came to the tree and the tree was very happy. अब क्या हुआ बच्चों, जब वो लड़का वहाँ से चला गया तो पेड़ अकेला रहने लग गया और कुछ सालों के बाद एक दिन वो लड़का वापस आया ट्री के पास तो ट्री उस लड़के को देखकर बहुत ज़्यादा खुश हुआ। Tree, come my boy, come and climb up my trunk and swing from my branches. अब ट्री ने फिर से उस लड़के को बुलाया, बोला आओ इधर आओ बेटा, मेरी तनों पर चढ़ो, तना है जो उस पर चढ़ो और मेरी शाखाओं से झूलो।
Boy, I am too big to climb and play. I want to buy things and have fun. I want some money. Can you give me some money? अब लड़के ने क्या बोला कि मैं बड़ा हो चुका हूँ अब, और अब मैं पेड़ पर चढ़ने और खेलने के लिए बहुत बड़ा हो चुका हूँ। अब मुझे कुछ पैसे चाहिए जिससे कि मैं मज़े कर सकूँ, और क्या तुम मुझे पैसे दे सकते हो? Tree, I am sorry but I have no money. I have only leaves and apples. You can pluck my apples and sell them in the market, then you will have money. अब ट्री ने बोला कि मुझे माफ़ कर दो, मेरे पास पैसे तो नहीं है, लेकिन मेरे पास पत्तियां हैं और सेब हैं। तुम मेरे सेब तोड़ सकते हो, उन्हें बाज़ार में जाकर बेच सकते हो, जिससे कि तुम्हारे पास पैसे आ जाएंगे। Narrator, the boy happily plucked the apples and carried them away. The tree was also happy, but the boy stayed away from a long time and the tree was. Narrator, the boy happily plucked the apples and carried them away. The tree was also happy, but the boy stayed away for a long time and the tree was sad. One day the boy came back and the tree was shook with joy. बच्चों क्या हुआ इसमें? Narrator, the boy happily plucked the apples and carried them away. अब नरेटर बताता है कि लड़के ने खुशी से सेब तोड़ लिए और उन्हें लेकर चला गया। The tree was also happy, और ट्री भी बहुत खुश हुआ। But the boy stayed away for a long time, but the and the tree was sad. अब क्या हुआ, लड़का बहुत ज़्यादा दिनों तक पेड़ से दूर रहा, इसकी वजह से पेड़ उदास हो गया। One day the boy came back and the tree shook with joy. और फिर एक दिन लड़का आया जिससे कि ट्री बहुत ही ज़्यादा खुश होकर झूमने लगा। Tree, come boy, come and climb up my trunk, swing from my branches, eat my apples, play in my shade and be happy. अब ट्री ने लड़के को बुलाया, बोला आओ बेटा मेरे तने पर चढ़ो उन और झूला झूलो, मेरे एप्पल्स खाओ और मेरी छाया में खेलो और खुश रहो। Boy, I am too busy to climb trees. I am getting married and I need a house for my wife and children. Can you give me a house? अब लड़के ने कहा कि मैं बहुत ही ज़्यादा व्यस्त हूँ, मैं पेड़ पर अब नहीं चढ़ सकता क्योंकि मैं शादी कर रहा हूँ और मुझे अपने क्या कहते हैं वाइफ के लिए और बच्चों के लिए घर चाहिए। क्या तुम मुझे घर दे सकते हो?
Tree, I have no house but you may cut off my branches and build a house. Tree ने कहा, मेरे पास घर तो नहीं है, लेकिन तुम मेरी शाखाओं को काट सकते हो और अपने लिए एक घर बना सकते हो। Narrator, so the boy cut off the tree's branches and carried them away to build a house. अब नरेटर ने बताया कि फिर उस लड़के ने पेड़ के शाखाओं को काट लिया और अपने साथ ले गया और घर बनाने के लिए ले गया अपने साथ। The tree was very happy, और ट्री बहुत खुश था। But the boy stayed away for a long time and the tree was sad again. लेकिन वो लड़का पेड़ से बहुत दिनों तक दूर रहा, इस वजह से पेड़ फिर से उदास हो गया। And when he came back after some years, the tree was so happy that it could hardly speak. Now the boy was a young man. अब क्या हुआ, बहुत सालों बाद जब वो लड़का लौट कर आया तो ट्री बहुत खुश था, इतना खुश था कि खुशी की वजह से वो कुछ बोल ही नहीं पा रहा था। और इस, इस टाइम पर लड़का बड़ा भी हो गया था, एक जवान आदमी बन चुका था वो। Tree, come boy come, what can I do for you. अब ट्री ने फिर से उस लड़के को बुलाया और बोला, आओ बताओ मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ। Young man, I am going on a business trip, I want a boat to take me away, can you give me a boat. अब लड़के ने बोला कि मैं एक बिजनेस ट्रिप के लिए जा रहा हूँ और क्या तुम मुझे एक नाव दे सकते हो, मुझे नाव चाहिए उसके लिए। अब क्या हुआ, tree, all I have left is a trunk, cut down my trunk and make a boat, then you can sail away. अब ट्री ने बोला कि मेरे पास सिर्फ मेरा ट्रंक बचा है, तना बचा है, तुम मेरे इस तने को काट लो और नाव बना लो और उससे तुम नाव से जा सकते हो कहीं भी। Narrator, the young man cut the trunk of the tree and sailed away in a boat. अब क्या हुआ, यंग मैन ने वो ट्रंक काट लिया और उससे नाव बनाकर वो चला गया। The tree was left only with a stump. अब ट्री के पास एक सिर्फ एक डंडे की तरह बचा था वो लास्ट में। And after a long time the young man came back again. Now he was an old man, but the tree recognized him. अब क्या हुआ बच्चों, बहुत सालों बाद, बहुत समय बाद वो यंग मैन वापस आया, लेकिन अब वो एक ओल्ड मैन हो चुका था, बूढ़ा हो चुका था, लेकिन ट्री ने उसे पहचान लिया। Tree, I am sorry friend, but I have nothing left to give you, my apples are gone. अब ट्री ने कहा, मुझे माफ़ कर दो मित्र, अब मेरे पास कुछ भी नहीं बचा है तुम्हें देने के लिए, मेरे सेब भी चले गए हैं, सारे ख़त्म हो चुके हैं। Old man, my teeth are too weak for apples. अब उस ओल्ड मैन ने बोला कि मेरे दांत भी बहुत कमज़ोर हो चुके हैं अब एप्पल खाने के लिए। Tree, my branches are gone, you can not swing on them. Tree ने कहा कि मेरी ब्रांचेस भी जा चुकी हैं और अब तुम उसमें नहीं झूल सकते। इस वजह से ट्री दुखी है कि मैं तुम्हें झूला भी नहीं झूलने दे सकता हूँ अब अपनी ब्रांचेस में। Old man, I am too old to swing on branches. और फिर ओल्ड मैन ने कहा कि मैं ब्रांचेस पे झूलने के लिए भी बहुत ओल्ड हो चुका हूँ, अब मेरे अंदर इतनी ताकत नहीं बची है कि मैं ब्रांचेस में झूल सकूँ। Tree, my trunk is gone, you can not climb. Tree ने कहा कि मेरा जो तना था, ट्रंक था, वो भी अब कट चुका है और उस पर तुम अब नहीं चढ़ सकते। Old man, I am too tired to climb. Old man ने कहा कि मैं बहुत ज़्यादा बूढ़ा हो चुका हूँ चढ़ने के लिए तने पर और थक भी चुका हूँ, मेरे अंदर अब इतनी हिम्मत और ताकत नहीं बची है। Tree sighing, I am sorry, I wish that I could give you something but I have nothing left, I am just an old stump, I am sorry. अब ट्री बहुत ही उसे दुख हो रहा था, उसने सॉरी बोला और बोला कि काश मैं कुछ तुम्हें दे पाता, लेकिन अब मेरे पास कुछ नहीं बचा है, सिर्फ एक बूढ़ा स्टंप, बूढ़े ठूंठ की तरह बचा है। और वो माफ़ी माँगता है फिर। Old man, dear tree, you have always given, but now I don't need much, just a quiet place to sit and rest. अब ओल्ड मैन ने कहा कि प्यारे पेड़, तुमने हमेशा मुझे दिया ही है, मुझसे माफ़ी मत मांगो, अब मुझे कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ एक शांत जगह चाहिए जिस पे मैं आराम से बैठ सकूँ। ट्री ने बोला happily, well an old stump is good for sitting and resting on, come friend sit down and rest. अब ट्री खुश हो गया उसकी बात सुनकर और उसने बोला कि एक ओल्ड स्टंप बैठने के लिए और आराम करने के लिए बहुत अच्छा है, आओ मित्र मेरे ऊपर बैठो और आराम करो मेरे स्टंप पर। Narrator, the old man did, और फिर ओल्ड मैन ने ऐसा ही किया। बच्चों, इस स्टोरी से हमें यह पता चला कि पेड़ हमेशा ही मनुष्यों को कुछ ना कुछ देते रहते हैं, हमेशा ही हम उनकी चीज़ों का इस्तेमाल करते रहते हैं, जैसे फल हो, पत्तियाँ हो या फिर किसी भी चीज़ का, टहनी वगैरह सबका। पर हमेशा ही पेड़ ये सब देखकर खुश होते हैं। इसी तरह हमें भी उनसे सीख लेनी चाहिए कि हमें भी अपने सामानों को, वस्तुओं को आपस में मिलजुल कर इस्तेमाल करना चाहिए और खुश रहना चाहिए। स्टोरी लिखी है adapted from the giving tree by Shel Silverstein ने। चलिए इसके वर्ड मीनिंग्स देख लेते हैं। स्विंग मीन्स झूलना, डिलीशियस मीन्स स्वादिष्ट, प्लक मीन्स तोड़ना, ट्रिप मीन्स यात्रा, सेल मीन्स जल यात्रा, स्टम्प मीन्स ठूंठ या डंडा, रिकग्नाइज्ड मीन्स पहचानना। क्वेश्चन आंसर है, how did the boy enjoy the company of the tree? जो लड़का था वो ट्री के साथ किस तरह से एंजॉय करता था? आंसर है, the boy climbed the trunk of the tree, swung on its branches, ate its fruit and slept under its shade. इसमें क्या था बच्चों, बच्चा था वो पेड़ के तने पर चढ़ता था, शाखाओं में झूला झूलता था, उसके एप्पल्स खाता था और उसकी छाया में सो जाया करता था। Question two, how did the tree help the boy earn money? पेड़ ने लड़के को पैसे कमाने में किस तरह से मदद की? Answer, the tree told the boy to pluck all the apples and earn money by selling them in the market. पेड़ ने उस लड़के से कहा था कि तुम मेरे सारे एप्पल्स तोड़ लो और उन्हें बाज़ार में जाकर बेच दो, जिससे तुम्हें पैसे मिल जाएंगे। What did the boy make with the branches of the tree? Question three में है कि लड़के ने उन ब्रांचेस से क्या बनाया था, पेड़ की ब्रांचेस से। आंसर है the boy made a house with the branches of the tree. लड़के ने पेड़ की शाखाओं से अपने लिए एक घर बनाया था। फोर है what did the boy make with the trunk of the tree? उस लड़के ने पेड़ के तने से क्या बनाया था? Answer, the boy made a boat with the trunk of the tree. लड़के ने पेड़ के तने से एक नाव बनाई थी। Question five, how was the stump of the tree useful? Tree का स्टम्प किस तरह से यूजफुल था? Answer, the stump of the tree proved to be useful by offering the old man a peaceful place to sit and rest. जो स्टम्प था ट्री का वो इसलिए यूज़फुल था क्योंकि वो लड़का उस समय बूढ़ा हो चुका था और उसने उसे बैठने के लिए जगह दी थी अपने ऊपर, क्योंकि वो बहुत ही शांत जगह में बैठकर आराम करना चाहता था। इस तरह से स्टम्प भी यूज़फुल था। Question six, why is the play called the giving tree? इस प्ले का नाम द गिविंग ट्री क्यों है? Answer, the play is called the giving tree because the tree always gives something or the other to the boy to make him happy. इसमें पेड़ का जो इस प्ले का नाम है वो द गिविंग ट्री इसलिए है क्योंकि ट्री हमेशा ही कुछ ना कुछ देता रहता है दूसरों को, और उस लड़के को भी दिया उसने और उसे खुश रखा। क्वेश्चन वन है इसमें वर्ड बिल्डिंग का, make new words and complete the sentences. यहाँ पे आपको जो ब्रैकेट में वर्ड दिया है उससे न्यू वर्ड बनाना है और सेंटेंस को कंप्लीट करना है। The children love to sing loudly, बच्चों को तेज़ी से गाना पसंद है, तेज़ आवाज़ में। Read your lesson silently, silent मतलब धीरे होता है, बट साइलेंटली मीन्स धीरे से, मतलब धीरे धीरे अपने धीरे से अपने चैप्टर को पढ़ो, ज़्यादा तेज़ आवाज़ में ना पढ़ो। Throw the ball slowly, ball को धीरे से फेंको। The tree gave its fruit to the boy happily, पेड़ अपने फलों को लड़के को बहुत ही खुशी से देता था। Do your work neatly, अपने काम को सफाई से करो। क्वेश्चन टू है fill in the blanks with the correct word. आपको यहाँ पर ब्लैंक्स फिल करने हैं करेक्ट वर्ड का यूज़ करके। My mother went to market and bought a kilogram of apples और एप्पल क्या आएगा यहाँ पर? एप्पल मतलब होता है एक एप्पल और एप्पल्स मतलब बहुत सारे एप्पल। तो यहाँ पर एक किलो सेबों की बात हो रही है तो यहाँ पर आएगा एप्पल्स। आ डजन बनाना या फिर बनानाज।
एक दर्जन केले बोलेंगे या फिर केला? यस, केले। A dozen bananas and a dozen oranges और ऑरेंज। यस, यहाँ पे आएगा ऑरेंजेस क्योंकि ये एक दर्जन है और एक दर्जन में बच्चों कितने होते हैं? बारह। I love oranges so I ate an orange. मुझे ऑरेंज बहुत पसंद है इसलिए मैंने एक ऑरेंज खाया। तो फिर यहाँ पर बच्चों एक है, एन लगा हुआ है ना इसलिए। My brother wanted a banana, मेरे भाई को एक बनाना चाहिए, तो फिर यहाँ पर भी बनाना आएगा, not bananas. And my sister asked for an apple, यहाँ पर भी बच्चों एक एप्पल है। बच्चों यहाँ पर ओ और ए जो है वो है वॉवेल्स, जैसे ए ई आई ओ यू, ये क्या होते हैं? वॉवेल्स होते हैं और इनसे जो भी वर्ड स्टार्ट होता है उसके आगे एन लगता है एक की जगह पर। जैसे एक का ए और एन का मतलब एक ही है, इसलिए यहाँ पर ऑरेंज और एप्पल में एन लगा हुआ है। ओके बच्चों, a tree has one trunk, one से तो बच्चों आपको पता चल ही रहा है कि एक तना होता है तो फिर वन आएगा। बट मैनी ब्रांचेस, पर बहुत सारी शाखाएं हैं तो ब्रांचेस आएगा। और फिर यहाँ पे लिखा है a dash has a number of dash, मतलब एक ब्रांच, एक शाखा के पास बहुत सारी पत्तियां हैं, तो लीफ, लीफ आएगा या फिर लीव्स आएगा? हम्म, लीव्स आएगा, तो पत्तियां हैं ना बहुत सारी इसलिए। एंड फ्लावर्स, बहुत सारे फूल हैं, इसीलिए यहाँ पर भी फ्लावर्स आएगा। चलिए लेट्स राइट, ये वाला क्वेश्चन देखते हैं। Write these sentences in the correct order. Also choose the right word from the box and it before each sentence. Remember to put a comma after it. For example, finally. बच्चों यहाँ पर क्या है, यहाँ पर चार सेंटेंसेस दिए हुए हैं, इन्हें आपको करेक्ट ऑर्डर में लिखना है। जैसे यहाँ पर फर्स्ट मैंने यहाँ पर बताया है, फर्स्ट ये है, जो डी है ना यही फर्स्ट है, इस पर आपको नंबर वन डाल देना है। The tree gave its apple to the boy. First the tree gave its apple to the boy, सबसे पहले ट्री ने लड़के को अपने सेब दिए थे, ठीक है। और उसके बाद क्या है, सेकंड में बच्चों ये वाला है, जो ए है उस पर सेकंड नंबर कर देना आप। It gave him its branches to make a house, then it gave him its branches to make a house. Okay, next है थर्ड में आपको ये जो सी है इसी में थर्ड नंबर डालना है। It gave him its trunk to make a boat. After that it gave him its trunk to make a boat. उसके बाद उसने अपने तने को दिया उसके लिए बोट बनाने के लिए। लास्ट में बच्चों आएगा जो बी है वही नंबर फोर है। It asked him to sit on the stump, मतलब उसने स्टम्प पर बैठने के लिए कहा। Finally it asked him to sit on the stump. Okay बच्चों, थैंक यू।